नवस्कार जैगानेश आप देख रहे हैं यूटूब का चैनल एस्ट लाजनरेश आज का वीडियो है राशी चक्र की पाँचवी राशी अगनी तत्व की राशी से ही राशी वले जत्तकों के लिए मार्श 2021 का महीना कैसा रहेगा इसके बार में आपको बिता दें कि यह प्राशी आदारीध है यदि आपकी जन्मा कुड़ी में चंद्रा 5 नंबर के अंदर लिखा है तो आपकी राशी सी है और यह प्राशी आपको उसर करने वाला होगा कोई भी साल के अंदर 15 आउगस से लेकर 14 सप्टेंबर के बीच्वें आपका जन्म हुआ है वो जन्मक के सूर्य अभी आपके पांच नंबर के अंदर लिखा है तो भी यह पेडिक्शन आपको सरकने अपर यानिके सेही रासी के अंदर है तो यह पेडिक्शन आपको बहुत ज्यादा असर करेगा तो सबसे पहले बात करेंगे आपके राशी का दिपती ग्रफ सूर्यग्र के टानिट से सूर्यग्र आपकी रासी से सब्तम सान के अंदर चल रहे हैं दापते जीवन के स्थान के अंदर चल रहे हैं पार्टना सिक के स्थान के अंदर चल रहे हैं तो सूर्य का फल थोड़ा सा उग्रत है ही है क्योंकि आपकी रासी से सब्तम सान के अंद होगा तो रिलेशन सीप में आपको अपने पार्टनर के साथ जो भी जातक विवाइद हैं मेरिड हैं उनको भी अपने पार्टनर के साथ अंपत्य जीवन में विश्यस केर करना होगा सूर्य का यहां पर जो ब्रहमण हैं वो 14 मार्ज तक होगा सामको छे बचकर पांस मिनिट क सूर्य रासी परिवत्न करके चलेंगे मीन रासी के अंदर इसको बोलेंगे मीन संक्रांती तो मीन संक्रांती जो हैं वह सामको छे बचकर चार मिनिट से लेकर सूर्य अस्त तक होगी क्योंकि सूर्य सामको रासी परिवत्न कर रहा हैं और आठवे स्थान में जाने वाले सू करना होगा तो चौदा मार्ज की बात जो पिरेंट है उसमें गवर्मेंट इलेटेट मैंटर में भी करना होगा तो सुर्य का फॉल आपके लिए वाइस नहीं है तो समय में खास करके सुर्य पर सूर्य अस्तित करेंगे और इस्ट देवदेवी का महत्तम ध्यान-मंत्र करेफ noite जाओ पासना करें गाय को गुड़ खिला है सूर्य दर्सन करें और चौदा तरीकों दिन में तीन बार सूर्य का दर्सन करें तो बदलने वाली सूर्य ट्रांजिट आपके लिए 14 मार्स से लेकर 14 अपरिल तक का जो प्रेड है वो थोड़ा सा स्ट्रेस्फुल रहेगा हेल्थ वेल्थ सब को लेकर आपको केरफुल ट्रेन वहां उसके बाद बात करेंगे मंगडगर के बार में मंगडगर का ट्रांजिट जो है वो राहू के साथ है दस्वेस्थान में मंगण और राहू आपके लिए वीजय रक्स्मियों कर रहे है अलाकि प्रॉपर्टी रिगार्डिंग मेंटर के अंदर कुछ दिस्टबंस आने की संबावरा रहेगी क्योंकि चोत्य स्थान में कीतू का फल भी सूप नहीं है मंगल की दरस्थी भी सूप नहीं है यहाँ पर गुरू की दरस्थी दस्थान में होगी जिसके कराण आपके केरियर के अंदर तो यह प्रोग्रेस करवाने वाले रहेंगे बिसनिस में केरियर में और खास करके जो कोई भी जैता अ आहल सक्के घ्रxa मेंडीकल श्राइ egent नजेएिट मसें धॉल्पहस करवाने यह तो मंग Language के बाद करेंगे बुविस्थ के करेंगे बुद्धका ब्रमन कौछ इस प्रकार है बुद्ध ग्यारा मार्श तक मकर रासी के अंदर है रासी से चट्वे संग के अंदर है उसके बाद चलेंगे सब्तम संग के अंदर तो दांपते जीवर में बुझ का फल सूप नहीं होगा 11 माच के बाद बुझ जो है वो आपकी रासी के सामने चलेंगे जिसकी करण तरंगी योग बनेगा माइन का वाइब्रेशन बढ़ने की संभवना रहेगी और ऐसी परिस्तिती में आपको लाइफ का कोई भी इंपोर्टन डिसीजन दिनिक आता है तो जल्बाजी में नहीं लेने जाएं गुरू आपकी रासी से चत्वेस्तान के अंदर है जो की आपको रोक्षत्रू पर विजय देने वाले होंगे बिजनेस में केरियर में प्रोग्रेस करवाने वाले हैं आपका करजा मुक्ति करने वाले हैं रून मुक्ति करने वाले हैं और आपके इंकम में भी उद्धी करन तो लाव मेंटर के कारग्र शुक्रग्र की ट्राजिट क्या कहती है आपके लिए वह भी जान लेते हैं तो शुक्र का जो फाल है वह आपके लिए क्या होगा शुक्र तो सूर्य यहां पर प्रेडित हो जाता हैं तो खास करके आपके जो इनला उस है इनको कोई health का problem आ सकता है या तो government related matter में आपको कोई problem आ सकती है या तो आपके खुद के health को भी कुछ problem हो सकता है तो health wise आपको ज्यादा care करना होगा जब तक सूरिय अस्टम साम में है 14 मार्च से लेकर 14 अपरिल तक का period आपको health wise ज्यादा care करना होगा क्योंकि सूरिय जो है वो गोच्चो ट्राइट में सनी से पिडित होंगे और शुक्र अस्टम साम में आपको शूपल देने वाले होंगे इंकम में उद्धी करने वाले होंगे और शनी ग्रह का जो ब्रमण है वो छट्वेस्तान से द्रस्टी करते हैं अस्टम वा में वो शूप नहीं होंगे और सूरिय शनी का असूप योग बनता है 14 मार्च से 14 अपरिल तो इन समय के अंदर आपको इन लोज के साथ relationship में भी ज सनी की जो दस्वी द्रस्टी है वो आपके तीसरे स्थान के अंदर होगी जिसकी कारण आपको अपने भाई बैन एवं नेबर्स के साथ भी relationship में क्यार करना होगा राहू आपकी रासी से दस्वे स्थान के अंदर है जो बिजनेस में केरियर में आपको अपक्रेड करने वाल stitched करके कौन-कौन से डेट सब जाड़ा तेक करना होगा इस मनत के अंदर हो इस्त्व कारें चार-पांच और छें जिसमें जसनद्र चलेंगे के 77 चोथे स्थान के अंदरgunël चोथा सथान जो है यहां पर की इनको सुखस स्थान के अंदर एड आन नेसेसरी टेंशनाली क्रिएट कर देंगे और ऐसी परिष्टिति में आपको लाइव का कोई भी इंपोर्टन डिसीजन जलबाजी में नहीं देना चाहिए जो डेट रहेगा चार पांच और छे मार्च का दूसरा जो डेट अपको टेक करना है वो तेरा चोदा पंदरा जिसमें चंदर चलेंगे मीन रसे में तो ये भी बहुत इंपोर्टन है 13, 14, 15, 8 वी देना के अंदर जो छोदा पंदर ऑमीन रसे में तो ये अस्टम सांची अंदर जो चंदर होंगे तेरा चोगदा पंदरा इसमें भी आपको पारिवारिक मामलों में क्यार करना होगा वीकंड रहे में क्यार करना होगा फाइनांसल मैटर में क्यार करना होगा लाइव का कोई भी इंपोर्टन डिसीजन इन तारीखों में आपको नहीं लेना है और once again आपको date take care करना होगा 23, 24 और 25 मार्च जिसमें चंद्रा चलेंगे करक रासी में तो करक की जो चंद्रा है वो रासी से 12 संद्रा बनते हैं 12 चंद्रा के अंदर भी आपको लाइफ का कोई भी important decision जलबाजी में नहीं लेना चाहिए तो यह है prediction मार्च 2021 का सेही रासी वाले जातकों के लिए यह दिए आपकी जानकारी में कोई मित्र है आपके सेही रासी वाले या तो जिनका भी जन्बा हुआ है 15 आगस से लेका 14 सप्टेमबर के बीच में ऐसे आपकी कोई मित्र है तो यह वीडियो आप उनको जरूर सेर करें चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए साथ में जो बेल का बटान है उसको भी फ्रेस कर दीजिए ताकर चैनल से जो भी नए वीडियो अप्लोड होता है इसकी आपको तुरन जानकारी में लें तो यदि आप अपना परस्नल हरोस को प्रेडिंग करवाना चाता है तो नंबर नोट कर लेजिए इस नंबर पर वाटसेप भी अवेलेबल रहेगा नंबर इस वरकार है 999-8011-838 याने के 999-8011-838 अब जहाँ भी रहो खुश रहो प्रसन्न रहो ठेल्दी रहो ऐसी सुप कमने के साथ जली ने वीडियो में जे इंग डेस, ते सि कर्षना, आधे राधे, जे सोणाथ, जे सोणाथ, जे सोणाथ, जे सोणाथ, जे सोणाथ.